हमारे भारत में सबसे पहले राग दरबारी की खोज की तानसेन ने, उसके बाद आईआईटी कानपुर ने एक नया शोध किया है जिससे पता चला है कि राग दरबारी न सिर्फ लोगों की बौद्धिकता को बढ़ाती है बल्कि बोझिल हो चुके सब्जेक्ट जिनमें बच्चों का मन नहीं लगता उनका मन भी लग सकता है। इसी शोध पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ प्रोफेसर मौजूद हैं आईआईटी के, हम उनसे बातचीत करेंगे। क्या कुछ कहना चाहेंगे सर, क्या क्या शोध हुआ है और ये कैसे काम करता है?
हम लोगों ने राग दरबारी को लेकर के ये शोध किया और जो हमारी कोशिश थी वो ये कि जो हमारा ट्रेडिशनल नॉलेज बैंक है, क्लासिकल म्यूज़िक है और भी बहुत सारी चीज़ें जो समाज को पहले से पता है, लेकिन कहीं ना कहीं उनका जो साइंटिफिक रिगर है वो हम लोगों को पता नहीं है या कहीं खो गई ये चीज़ें इतिहास के पन्नों में। तो इसी संदर्भ में इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के हमारे कलीग हैं और एक पी एच डी स्टूडेंट, हम तीन लोगों ने मिलकर के काफ़ी विमर्श किया इस पर। और इसके पश्चात हम लोगों ने ये सोचा कि हम ऐसे विषय पर हम शोध करें जो समाज के तात्कालिक फ़ायदे का भी हो, जिसमें हमारा जो ट्रेडिशनल नॉलेज बैंक है हम उसको भी हम एक बार देख पाएँ और जो अभी के समय का जो साइंटिफिक रिगर है वह भी उस शोध में होना चाहिए। इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हम लोगों ने राग दरबारी का चयन किया, क्योंकि इसको एम्परर ऑफ रागास बोलते हैं, तो रागों का सम्राट है ये। हम लोगों ने आ, कुछ बच्चों को राग दरबारी सुनाया और सुनने से पहले और राग दरबारी सुनने के बाद उनके मस्तिष्क में क्या परिवर्तन आया उसको हम लोगों ने टेम्पोरल सीक्वेंसिंग उसका किया। टेम्पोरल सीक्वेंसिंग मतलब समय के अंतराल में अभी उसके अगले मिली सेकेंड, अगले मिली सेकेंड, और इसके लिए हम लोगों ने ई ई जी का इस्तेमाल किया। जो हम लोगों ने पाया वो ये कि दस मिनट के राग दरबारी को सुनने के बाद सभी ने यह बताया कि उन्होंने एक एकाग्रता महसूस की और हम लोगों ने जब उनका ब्रेन नेटवर्क पैटर्न देखा तो उसने भी ये चीज़ को प्रूव किया कि उनकी जो एकाग्रता थी वो बढ़ गई थी और शॉर्ट टर्म इन्हेंसमेंट था उनके कॉग्निटिव फंक्शन में।
कुल मिलाकर ये साइंटिफिकली आज प्रूफ हो गया कि राग दरबारी सुनने वाले बच्चों में या जो भी सुनता है उसकी बौद्धिकता बढ़ती है। सर, इस शोध को जो आईआईटी ने किया इसके लिए तो बधाई है आपको। दूसरी बात सर, इस शोध को ऐसा कहाँ किस पटल पर रखेंगे जिससे हमारे देश के युवाओं को और जो लोगों को इसका फायदा मिलेगा?
अभी तो हम लोग इस कार्य को लेकर के आगे की तरफ बढ़ेंगे और कहाँ कहाँ इसका हम बृहद रूप से इस्तेमाल कर सकते हैं उस पर हम शोध करेंगे। इसके बाद हो सकता है शायद आने वाले वर्षों में दूसरे रागों की तरफ भी हम बढ़ें।
तो ये थे आईआईटी प्रोफेसर जो बता रहे थे कि जो रिसर्च हुई आईआईटी कानपुर की, उसने जो रागों के राजा हैं, राग दरबारी उसे कहते हैं, उस पर रिसर्च हुई है, उसने जस्टिफाई कर दिया है, साइंटिफिकली प्रूफ कर दिया है कि बच्चों की और बड़ों की सबकी बौद्धिकता बढ़ाता है ये राग दरबारी। मैं रजनीश दीक्षित, etv bharat, कानपुर।